WhatsApp कोर्स के इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि WhatsApp Business में label क्या होते हैं। दोस्तों, label का यूज क्या है, क्या इनसे बेनिफिट मिलता है, किस तरीके से प्रैक्टिकली आप label क्रिएट कर सकते हैं, उनका यूज कर सकते हैं और अपने काम को बहुत आसान बना सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये WhatsApp Business का, एंड तक जरूर देखिएगा, प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा ताकि अच्छे से आप इस WhatsApp Business Course के थ्रू अपने बिजनेस को ग्रो कर पाए। प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि इंपॉर्टेंट वीडियोस और कोर्सेज मिस ना हो। एक इंपॉर्टेंट अपडेट, अगर आप अपने बिजनेस को डिजिटली लेकर जाना चाहते हैं, ऑनलाइन ग्रो करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमारी प्रोफेशनल Digital Marketing Services ले सकते हैं और अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। साथ के साथ अगर आप live hybrid advance digital marketing सीखना चाहते हैं with artificial intelligence and prompt engineering, तो उसके लिए भी आप हमें इन दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं या WhatsApp कर सकते हैं। हमारे मैनेजर्स आपको प्रॉपरली गाइड करेंगे। तो आप सर्विसेज लें या Training लें, उसके लिए आपको कांटेक्ट करना होगा इस दिए हुए नंबर पे Call या WhatsApp. तो आइए चलते हैं और अच्छे से सीखते हैं।
वेलकम बैक गाइस हमारे WhatsApp Marketing के कोर्स में, और इस पर्टिकुलर WhatsApp Marketing की वीडियो में हम सीखेंगे कि labels क्या होते हैं और उन्हें कैसे यूज़ किया जा सकता है। सबसे पहले गाइस हमें labels समझना पड़ेगा कि labels असल में होते क्या है, क्या लॉजिक है labels को यूज़ करने का। तो एक सिंपल अगर मैं एग्जांपल दूं तो हमारे बिजनेस में कई तरीके के, अ, कस्टमर्स होते हैं। कोई हमारा एग्जिस्टिंग कस्टमर होता है, कोई रेगुलर कस्टमर होता है, कोई न्यू कस्टमर होता है, किसी को हमारा जो ऑर्डर हमने भेजा उसको कैंसिल कराना होता है, किसी को रिटर्न कराना होता है। तो डिफरेंट डिफरेंट प्रोस्पेक्ट्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कस्टमर्स होते हैं, राइट। अब बिजनेस में ऑब्वियसली हजारों कस्टमर्स होते हैं, कई मिड साइज बिजनेस में हजारों और इवन लाखों तक भी जाते हैं कई में तो, ठीक है। तो अब वहां पे किस तरीके से हम उन्हें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, किस तरीके से समझ सकते हैं कि हमारे ये जो पर्टिकुलर कस्टमर्स है वो हमारे, अ, एग्जिस्टिंग कस्टमर है या फिर, अ, कुछ जो एक पर्टिकुलर ग्रुप है वो हमारे न्यू कस्टमर्स है, उनको कैसे हम सेग्रीगेट कर सकते हैं। उन्हें हम सेग्रीगेट कर सकते हैं इन labels के थ्रू। हर कस्टमर पे हम एक label लगा सकते हैं कि ये हमारा एग्जिस्टिंग कस्टमर है, अ, कि ये हमारा रेगुलर कस्टमर है, या फिर इस कस्टमर को ऑर्डर कैंसिल कराना है, इस कस्टमर को ऑर्डर, अ, दोबारा करना है। इस तरीके से हम सारे कस्टमर्स पे label कर सकते हैं। अब आपको एक एग्जांपल दिखाऊं थोड़ा सा मैं। इस तरीके से आप labels डिजाइन कर सकते हैं, बेसिकली क्रिएट कर सकते हैं, like new customer, new order. Let's say किसी कस्टमर का न्यू ऑर्डर आया तो उसको आप न्यू ऑर्डर का label लगा के दे सकते हैं, label लगा के रख सकते हैं उस कस्टमर के ऊपर। तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये जो पर्टिकुलर कस्टमर है वो न्यू ऑर्डर वाला। और ऐसे ही आप न्यू ऑर्डर वाले फाइंड आउट करना चाहते हैं तो सारे आपकी लिस्ट में से आप न्यू ऑर्डर्स वाले जितने भी कस्टमर्स है उसे फाइंड आउट कर पाएंगे।
सेम एज पेंडिंग पेमेंट जिनसे आपको पेमेंट लेनी है या पेमेंट देनी है। उसके अलावा पेड जिसका अमाउंट जो है पेड हो चुका है, कंप्लीट जिसका ऑर्डर टोटल कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसे करके आप कई तरीके के labels आप अपने बिजनेस के हिसाब से बना सकते हैं, ठीक है। और ऑब्वियसली ये भी एक इफिशियंसी बढ़ाने वाला ही प्रोडक्ट है, फीचर है, जिसमें आपको एक एक करके फाइंड आउट नहीं करना पड़ेगा, एक एक करके चैटें नहीं पढ़नी पड़ेगी लोगों की कि यार इस ये कौन सा कस्टमर है और इसने मेरे से क्या बोला था, ठीक है। इस तरीके से नहीं करना पड़ेगा। तो इसको चलिए सीखते हैं प्रैक्टिकल बेसिस पे, चलते हैं हमारे मोबाइल स्क्रीन पे और क्रिएट करते हैं कुछ labels.
सो गाइस सिंपली हम अपना WhatsApp Business एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपके सामने कई सारे आपके चैट्स होंगे आपके कस्टमर्स के साथ, राइट। नाउ अब हमें क्या करना है, हमारे जो ये प्रोस्पेक्ट्स है, हमारे पुराने कस्टमर्स है, नए कस्टमर्स है, या फिर किसी का ऑर्डर कंप्लीट करना है, किसी से पेमेंट लेनी है, उनको label करेंगे, ठीक है। अब label के लिए आप कहाँ पे जा सकते हैं, ऑब्वियसली या तो आप वही स्टोर आइकन पे जाके यहाँ पे सबसे लास्ट में आपको labels मिल जाएगा बिजनेस टूल्स के अंदर, या फिर यहाँ पे भी आप बिजनेस टूल्स एक्सेस करके यहाँ मैसेजिंग में आपको labels मिल जाएगा, जहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये प्री मेड या फिर प्री क्रिएटेड कुछ labels मिल जाते हैं, जैसे कि new customer, new order, pending payment, paid और ऑर्डर कंप्लीट। आप अपने हिसाब से खुद ब-, कुछ बनाना चाहते हैं आप खुद बना सकते हैं प्लस आइकन पे क्लिक करके। यहाँ पे आप जो भी अ, लिखना चाहते हैं, लेट से अ, मैं लिखता हूँ रेगुलर कस्टमर, ठीक है, रेगुलर कस्टमर लिखा मैंने। यहाँ पे मैं अगर यहाँ पे आपको डिज़ाइन दिख रहा होगा उसको मैं सेव कर दूँ, या हमारा label एक डिज़ाइन रेडी हो गया, ठीक है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ, यहाँ पे जाके एडिट label पे क्लिक करूँ, तो यहाँ पे मैं जो label का कलर है वो भी चेंज कर सकता हूँ। लेट से मेरे को और कोई कलर रखना है, मेरे को पर्पल रखना है या और वॉलेट रखना है, मैं कुछ भी कलर चाहूँ अपने हिसाब से रख सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप labels को एडिट भी कर सकते हैं, चूज कलर करेंगे, यहाँ से ऑटोमेटिकली आपका जो है कलर चेंज हो जाएगा। Okay, I hope you got the point. अगर लेट्स से आपको इसमें एडिटिंग करनी है, न्यू कस्टमर वाले में भी सेम तरीके से एडिटिंग कर सकते हैं, चूज कलर से जो है चूज हो जाएगा, या फिर ऑब्वियसली यहाँ पे आप नेम भी बदल सकते हो, न्यू कस्टमर की जगह और कुछ लिखना चाहते हो वो भी कर सकते हो। तो जब आपने label सारे डिजाइन कर लिए, उसके बाद आपका काम आता है ऑब्वियसली अपने कस्टमर्स पर label लगाना। वो कैसे करोगे, सिंपली यहाँ पे आप लॉन्ग प्रेस करोगे, लॉन्ग प्रेस करते ही आपको जो पहला ऑप्शन है पिन के बगल में label का ही ऑप्शन मिलता है। अब जैसे उस पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पे सारे labels मिल जाएंगे जिसे आप यूज कर सकते हो। लेट्स से जो ये मैंने पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करा वो मेरा रेगुलर कस्टमर है, मैंने सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। उसके आगे label आ गया, आपने देखा जैसे कि अगेन ये भी लेट से मेरा ये यूजर है, इसको मैं चैट के अंदर से भी यहाँ पे label कर सकता हूँ। थ्री डॉट आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे label चैट पे लगा के इसको भी मैं रेगुलर कस्टमर कर देता हूँ और इस पे भी जो हमारा label है लग चुका है, ठीक है। अब ये जो हमारा तीसरा है शोभित, शोभित को मैंने लॉन्ग प्रेस किया, इसको मैंने न्यू कस्टमर पे डाल दिया, इस तरीके से मेरे जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं मैं उनको label करके रख सकता हूँ जब भी मेरे को ज़रूरत पड़ेगी। लेट्स से इसका एक पेंडिंग पेमेंट है, मैंने ये डाल दिया, ठीक है। अब लेट्स से मैं गया हमारे स्टोर आइकन पे, labels के अंदर गया। आपका फायदा क्या है, यहाँ पे आपको labels ऑप्शन मिलता है, उसका फायदा क्या है, आप जैसे labels के अंदर जाएंगे आपको सारे दिख जाएंगे, कौन से आपके मतलब न्यू कस्टमर में आपके कितने कॉन्टैक्ट्स है, आपके पेंडिंग आइटम्स में कितने कॉन्टैक्ट है, इसके अलावा आपके रेगुलर कस्टमर में कितने कॉन्टैक्ट है, इस तरीके से आप चेक कर सकते हो, राइट। यहाँ पे जैसे कि आपको दिख रहा है रेगुलर कस्टमर के अंदर दो कॉन्टैक्ट आ रहे हैं। यहाँ पे थ्री डॉट आइकन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप मैसेज कस्टमर्स पे करेंगे, यहाँ पे लिखा रहा है couldn't create a broadcast list because you have no contacts labelled. और ये इसलिए आ रहा है गाइस क्योंकि आपने जो ये कॉन्टैक्ट्स है, या फिर आपने नहीं मैंने जो ये कॉन्टैक्ट्स है वो सेव नहीं कर रखे, ये डायरेक्ट नंबर्स है, इसलिए ये, अ, इनका ब्रॉडकास्ट नहीं बना सकता। ब्रॉडकास्ट से फायदा ये होता है गाइस, मैं इनको मैसेज कर पाऊंगा एक ही साथ में, राइट। आई होप आपको आइडिया लग रहा होगा। बाकी ब्रॉडकास्ट क्या है, किस तरीके से यूज किया जाता है, हम आने वाली वीडियोस में जानेंगे, अपकमिंग वीडियोस में, ठीक है। ब्रॉडकास्ट के ऊपर भी मैं प्रॉपर आपको ट्यूटोरियल दूंगा। बाकी यही है ब्रॉडकास्ट का एक फ़ायदा ये होता है, आप जब ब्रॉडकास्ट वाली वीडियो देखोगे तो आप कनेक्ट कर पाओगे कि हाँ labels को यूज़ करके मैं कैसे ब्रॉडकास्ट बना सकता हूँ और उन्हें इंडिविजुअल मैसेजेस भेज सकता हूँ। मतलब ब्रॉडकास्ट फीचर करके आप लेट से आपके रेगुलर कस्टमर में हज़ार कस्टमर्स है, ठीक है। अब आप चाहते हैं उनको मैसेज करना है एक ही बार में, वो कैसे करोगे आप? सिंपली यहाँ जाके मैसेज कस्टमर्स करोगे, उनका एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट क्रिएट करोगे और ब्रॉडकास्ट लिस्ट क्रिएट करके उनको मैसेज कर दोगे और वो इंडिविजुअली हज़ार लोगों के पास चला जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप ब्रॉडकास्ट लिस्ट का फ़ायदा उठा सकते हैं। आई होप आपको label के पीछे की साइंस समझ आई होगी, labels को क्यों यूज़ किया जाता है, labels से फ़ायदा क्या है, सारी चीज़ें आपको अब क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो इतना ही था labels के बारे में। इस वीडियो को यहीं करते हैं समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, अगर आपकी कोई क्यूरीज भी है वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उनके ऊपर भी हम वीडियोस और कोर्सेज लेकर आएंगे। दोस्तों अगर आप अपने बिजनेस के लिए डिजिटल मार्केटिंग की प्रोफेशनल सर्विसेज चाहते हैं या आप डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी के अंदर लाइव ट्रेनिंग चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas डॉट कॉम पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। साथ के साथ डिस्क्रिप्शन में मैं महाबंडल कोर्स का लिंक दे रहा हूं जिसमें 50-60 से भी ज्यादा हाई पेइंग स्किल्स हैं। तो दोस्तों जैसे भी आपको सीखना है, जो भी आपको सर्विसेज लेनी है, तुरंत Call करें या WhatsApp करें। Thank you for watching Marketing Fundas.